तो क्या हाल चाल, सत श्री अकाल, मैं हूं neon man एंड गाइस आज भी हम लोग बात करने वाले bigg boss के बारे में। सो गाइस कल fukra insaan एंड elvish yadav एक टॉपिक के ऊपर बहुत ही सीरियस डिस्कशन किए एंड वो चाहते हैं कि इस चीज को जल्द से जल्द रोक दिया जाए। इस चीज के बारे में मैं आप लोगों को बताऊंगा, बट उससे पहले let's talk about Aashika Bhatia. तो गाइस आप लोगों को पता ही होगा कि aashika bhatia ही रिसेंटली एविक्ट हुई थी एंड उनके एविक्शन से पहले जब वो घर के अंदर थी तब उनकी मदर का एक इंटरव्यू आया था जहां पर वो elvish yadav को स्लैम की थी आशिका के छोटे कपड़े के ऊपर कमेंट्स पास करने के लिए। तो इस चीज पर अब आशिका भी फाइनली रिएक्ट की। बेसिकली उनका एक इंटरव्यू आया, वहां पर उन्होंने बोला कि elvish ऐसे कोई इल इंटेंशन से नहीं बोल रहे थे, वो सब वो पीठ पीछे नहीं, वो तो मुंह पर भी आशिका के ये सब बोल ही रहे थे एंड बाद में वो उनको सॉरी भी बोल दिए थे बाय सेइंग कि मैं कौन होता हूं तुमको ये सब बोलने का, तुमको जो मन है पहनने का वो पहनो। तो वही आशिका के अकॉर्डिंग उनकी मदर को पूरा सिचुएशन शायद नहीं पता होगा, इसलिए वो ऐसा इंटरव्यू में बोल दी थी। सेकेंडली आप लोग को याद होगा जब आशिका घर से बाहर जा रही थी तब मनीषा उनको हग करके बहुत ज्यादा रो रही थी एंड उनके ये इमोशनल स्टेट को देखकर भी पूजा भट्ट पीछे से कमेंट कर रही थी, ये देखो कितनी फेक है मनीषा, कितना एक्टिंग कर रही है। पहले इस सिचुएशन के बारे में जब किसी ने aashika bhatia से पूछा तो उन्होंने कमेंट के नीचे रिप्लाई किया, उनका बात घोड़े का पाद। आपको पता होगा मनीषा का ये सिग्नेचर डायलॉग है। Also Ashish Chanchlani Bigg Boss से रिलेटेड एक चीज को लेकर खुश नहीं है। बेसिकली इस वीकेंड के बारे में जब elvish yadav रो दिए थे तो उसके बाद से उनके एक पोस्ट के नीचे से ये वाला कमेंट बहुत ज्यादा वायरल जाने लगा था, जिसमें कि आप देख सकते हो कि ashish chanchlani कुछ अकाउंट है विद ब्लू टिक एंड वो यहाँ पे क्लियरली bigg boss वालों को बहुत ज्यादा क्रिटिसाइज कर रहे थे कि वो टीआरपी के लिए कुछ भी कर सकते हैं, उन्होंने elvish के साथ बहुत गलत किया, स्क्रिप्टेड शो है and stuff like this. But Ashish Chanchlani ये सिचुएशन को क्लैरिफाई करते हुए आज अपने स्टोरी में बताया कि उनका जो ये कमेंट दिखा रहा है that is from a fake account. जी हाँ, अगर हम लोग उस अकाउंट को क्लियरली देखेंगे तो उससे एक एन मिसिंग है एंड वेरिफिकेशन तो भाई कोई भी खरीद लेता है आजकल इंस्टाग्राम में, आपको पता ही होगा। तो वही उन्होंने रिक्वेस्ट किया कि ऐसा news स्प्रेड करने से पहले एक बार ध्यान से चेक तो कर लिया करो एंड मैंने कोई भी कंट्रोवर्शियल news के ऊपर कोई भी अपना ओपिनियन नहीं दिया है। एनीवेज Uk07 Rider ने elvish yadav को डेडिकेट करते हुए अपना Systumm सॉन्ग को रिलीज कर दिया है एंड इस पर उनको काफी बढ़िया रिस्पॉन्स भी मिल रहा है। आप खुद सुन लीजिए उन्होंने क्या कहा।
मैंने ना अभी चेक करा है, हम लोगों ने रिकॉर्ड करा था एक घंटे में एक लाख लाइक्स का। पता है आपको एक घंटे में दो लाख लाइक्स हुए हैं एंड गाने पे ऑलमोस्ट चार लाख, चार लाख लाइक कंप्लीट होने वाले हैं। System boys, can't tell you the happiness boys, इतनी खुशी हो रही है ना।
अब आ जाता है कल के bigg boss इंसिडेंट्स के ऊपर। तो बेसिकली जब fukra insaan की मदर आई हुई थी घर में तब वो लोग लेट नाइट तक बात कर रहे थे and one of the topics जिसके बारे में उनका डिस्कशन हुआ वो ये था कि अगर fukra insaan ये शो को जीत जाते हैं तब वो उसके प्राइज मनी के साथ क्या करेंगे। वही आंटी के साथ वो अपना आइडिया शेयर कर रहे थे एंड उन्होंने कहा यहाँ से मैं जो भी जीतूंगा उसको वीडियोस पे इन्वेस्ट करूंगा, लोगों का भला पे। जैसे यहाँ बैठे बैठे टॉपिक आया था किसी ऑर्फनेज को अडॉप्ट करके उनका एडुकेशन फंड कर सकता हूँ। सो या बेसिकली इस प्राइज मनी के साथ उनका कुछ अच्छा करने का इंटेंशन है। Let's see वो क्या करते हैं बाहर आके। इसके बाद fukra insaan की मदर जब घर से चल गई तब जिया की मदर आई थी अंदर as the guest and Jiya Elvish का वो इनफेमस पानी वाला सीन तो आप लोगों को पता ही होगा। उसको लेकर वो अपनी खुद की बेटी को थोड़ा सा टॉन्ट मार दी। बेसिकली जैसे ही वो घर में घुसी, उनको पानी मांगा गया था तो वो बोली थी पानी पीऊंगी बट पानी elvish देगा। इसके बाद जब डाइनिंग टेबल में बैठ के उनका कॉन्वर्जेशन हो रहा था, तब वहां पर आंटी elvish को सॉरी भी बोली। She said मैं भी सॉरी बोलती हूँ, कोई भी माँ को अच्छा नहीं लगेगा अपने बेटे को ऐसा कोई करे। जिस पर elvish yadav बोले अरे नहीं आंटी, कैसी बात कर रहे हो आप, नहीं नहीं आप सॉरी मत बोलो प्लीज। इसके बाद जब वो घर से गई तब सिक्स्थ गेस्ट आए Mahesh Bhatt, that is Pooja Bhatt के फादर। एंड घर में घुसते ही वो सभी कंटेस्टेंट्स को थोड़े से अलग वे में ग्रीट कर रहे थे। वो सबके पास रुक कर उनको ध्यान से देख रहे थे एंड then आराम से कुछ बातें अपने बोल रहे थे। एंड इसी प्रोसेस के दौरान वो थोड़ा कंटेस्टेंट्स के साथ टची भी हो रहे थे, जैसे कि वो फोरहेड में किस कर रहे थे, हाथ पकड़ रहे थे। मे बी ये उनका तरीका है, बट कुछ ऑडियंस को ये थोड़ा सा uncomfortable लगा क्योंकि नॉर्मली लोग ऐसे नहीं करते। बट जब वो elvish yadav की तरफ आए तब वो elvish के बारे में बहुत अच्छी अच्छी बातें बोले। He said कि दिल रोया मेरा जब तू रोया। जब आदमी बिलक बिलक के अपनी दुख का इजहार करता है ना तो कुछ जागता है उसके अंदर, और उस दिन कुछ जागा तेरे अंदर। फिर वो अपने पर्सनल लाइफ से रिलेटेड एक स्टोरी शेयर किया जब वो अल्कोहलिक बन गए थे। एक ऐसा पर्टिकुलर इंसिडेंट हुआ था उनके साथ जिसके बाद वो 36 साल तक कभी भी अल्कोहल को नहीं छुए। तो वही उनके ये वाला इंसिडेंट एंड उनके रोने वाले इंसिडेंट को थोड़ा सा कंपेयर करते हुए उन्होंने कहा, जब आदमी गिरता है और अगर वो अपने आप को उस लम्हे में बिल्कुल पूरी तरह देख ले तो उसमें एक निखार आता है जो मुझे तुम्हारे चेहरे में उस दिन नजर आया। हिम्मत वाले बच्चे हो तुम। इंडिया इसके बाद जब महेश भट्ट घर से बाहर गए तब elvish yadav के फादर फाइनली आ गए। जी हाँ, सभी लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे कि elvish yadav की मदर आने वाली है, बट नहीं, उनके फादर आए। एंड ऑफ कोर्स elvish उनको देखकर बहुत ही ज्यादा खुश हो गए and he also got emotional. But uncle ji was literally a savage. उनका जो वन लाइनर्स था उसको सुनकर पूरा ऑडियंस जो एंटरटेन हुए, सब लोग दीवाने हो गए यार उनके। मैं आप लोगों को कुछ इंसिडेंट्स बताता हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल तो वो घर के बाहर वाली बात तो बिल्कुल भी नहीं बता रहे थे। elvish बार बार उनसे पूछ भी रहे थे तब भी वो नहीं बता रहे थे। ऐसे ही elvish जब बाहर के बारे में उनसे पूछे थे तो उन्होंने बोला था अरे टाइगर जिंदा है अभी, बाहर का चिंता मत करो, हम लोग है, सब बढ़िया है, एकदम बढ़िया चल रहा है। उसके बाद जब वो पूजा भट्ट से मिले तो it was a fan moment for him, क्योंकि पूजा भट्ट तो आप लोगों को पता ही होगा कि उनकी टाइम की सुपरस्टार है। तो वो जब उनसे मिले उनको बहुत ही अच्छा लगा। इट्स लाइक फॉर अस, अगर हम लोग आलिया भट्ट या फिर ऋतिक रोशन से मिले तो हम लोग को भी तो बहुत अच्छा लगेगा ना यार। तो वही उनको पूजा भट्ट का कंपनी बहुत अच्छा लग रहा था। एंड एक जगह उन्होंने बोला, पूजा जी ऐसा नहीं हो सकता क्या कि इनकी बदले मैं रह जाऊं नेक्स्ट कुछ दिनों के लिए। इसके बाद जब elvish yadav फिर से उनसे पूछे थे कि शो कैसा चल रहा है तो उन्होंने रिप्लाई किया कौन सा शो। फिर मनीषा के साथ जब उनका इंटरेक्शन हुआ तब मनीषा थोड़ा सा उनके साथ मजाक मस्ती कर रही थी, ससुर जी वगैरह बोल रही थी उनको। तो जब वो घर से एग्जिट लेने वाले थे, मनीषा थोड़ी दूर खड़ी हुई थी, तो elvish मनीषा को बोलते हैं आजा क्या दूर खड़ी है। तो अंकल भी मनीषा को बुलाते हुए बोलते हैं आना पड़ेगा, सिस्टम के नीचे रहना पड़ेगा। इसके बाद मनीषा बोलती है जाते जाते बस एक ही गाना आपको सुनाएंगे, सुनो ससुर जी अब जिद छोड़ो, मान लो मेरी बात, आपका बेटा लाएगा मेरे घर ही बारात। इस पर अंकल रिप्लाई करते हुए बोलते हैं देख लो कभी सोनम बेवफा गाना ना गाना पड़े। बट यहाँ मजाक मस्ती असाइड अंकल मनीषा को एक ऑनेस्ट एंड सीरियस फीडबैक भी दिए। बेसिकली आप लोगों को पता होगा कि मनीषा elvish के साथ थोड़ा सा फ्लर्ट करती है एंड कभी कभी ये थोड़ा सा ओवर हो जाता है। तो शायद कहीं ना कहीं अंकल को भी ये चीज थोड़ा अच्छा नहीं लगता है। तो वो मनीषा को फीडबैक दे रहे थे कहावत के थ्रू, जिसका बेसिक मीनिंग ये था कि सर्दी का टाइम है और एक रजाई है इसके पास और एक लकड़ी है, ये रजाई बांध के लकड़े में उसको लटका के घूम रही है, ना उसको बिछा रही है ना ओढ़ रही है। लेटर उन्होंने इसका एक्चुअल मीनिंग भी बताया कि आप टोटली कंफ्यूज्ड हो, पता नहीं लग रहा है आपका, स्टैंड क्लियर रखो। एंड इसके बाद जैसे ही elvish के फादर abhishek को स्टार देके बाहर गए तो elvish Yadav एंड fukra insaan खा रहे थे एंड उनके बीच में बातचीत चल रहा था। तो elvish भी इस चीज से रिलेटेड अपना कंसर्न उठाए एंड उन्होंने बोला जोक एक लिमिट तक होता है, बार बार मेरे को भी सही नहीं लगता। तो fukra insaan जो कि वो भी थोड़ा सा सिमिलर सिचुएशन में जिया के साथ, कल उनकी मदर आके उनको फीडबैक भी दी थी, लास्ट वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया था। उनकी मॉम भी जब बाहर गई तब उनका जिया से सुबह को बात हुआ था इससे रिलेटेड एंड वो elvish को बताए सेम चीज आज मेरी भी जिया से सुबह में बात हुई। मैंने बोला देख शायद मजे मजे में ज्यादा चीजें हो गई, गलत दिख रही है, लिमिट ये है तो ये है, ऊपर मत लेके जाओ, क्योंकि मेरे तरफ से नहीं है, मैं क्लियर बोल रहा हूँ, तू दोस्त है और दोस्त ही रहेगी। तो कहीं ना कहीं elvish भी चाहते हैं कि मनीषा ज्यादा ओवर फ्लर्टिंग ना करे एंड fukra insaan भी जिया को बता दिए कि ज्यादा हो रहा है उतना मत करो। अब जैसे fukra insaan ने जिया को कन्फ्रंट किया, elvish भी जाकर मनीषा को कन्फ्रंट किया इस चीज से रिलेटेड एंड उन्होंने कहा कि मैं ये चाहता हूं कि तू जो ये मजाक मस्ती करती है तू कर, बहुत अच्छा करती है, लेकिन जो ये वाली चीज है ना ओवर चुम्मा चाटी ये सब चीज अच्छा साउंड नहीं करता, बाहर वाला आदमी सोचेगा अरे यार फिर से वही बात कर रही है ये तो। तो मैं ये नहीं बोल रहा कि अपना कैरेक्टर बदल दे, बस ये समझा रहा हूं कि दस कर रही थी तो उसको अब छह कर दे। साइड में fukra insaan भी बैठे थे, उन्होंने भी समझा कर बोला कि बार बार करने से ये लोगों को इरिटेटिंग साउंड करने लगेगा। सो या होपफुली मनीषा ये फीडबैक को सीरियसली ले एंड अपने में चेंजेस लाए। बट या इसके बाद नेक्स्ट गेस्ट आए बेबिका के फादर जनार्दन बाबा एंड वो सभी कंटेस्टेंट्स को बुलाकर उनका फ्यूचर प्रेडिक्शंस कर रहे थे। उन्होंने मनीषा, fukra insaan, elvish ये लोग के बारे में बहुत अच्छे चीजें बोले कि वो लोग बहुत तरक्की करेंगे, उनका शादी वगैरह कब होगा। तो या ये सेगमेंट काफी इंटरेस्टिंग था। तो जैसे ही बेबिका के फादर पूजा भट्ट को स्टार देकर बाहर गए, ये टास्क एंड हो गया एंड जब टोटल स्टार का काउंटिंग हुआ तो मैक्सिमम पूजा भट्ट एंड fukra insaan को स्टार्स मिले थे, जिसके वजह से कैप्टेंसी के कंटेंडर्स ये दोनों हैं। जैसे ही fukra insaan कैप्टेंसी के कंटेंडर बन गए, उनका जब मनीषा और elvish के साथ बात हो रहा था तो उन्होंने क्लियरली बोला कि तुम दोनों का मेरे को सपोर्ट बहुत ज्यादा जरूरत पड़ेगा वो कैप्टेंसी वाले टास्क में, क्योंकि हमारे यहाँ खाली दो लोग हैं एंड उनके पास तीन जन है। तो let's see इस लास्ट वीक का कैप्टन कौन बनते हैं। ऑल्सो क्या bigg boss में मिड वीक एविक्शन होने वाला है? जहां गाइस कुछ सोर्सेज ये बता रहे हैं, क्योंकि अब फाइनल वीक तो आ ही गया है एंड फाइनल वीक में सात आठ जन थोड़ी जाएंगे, तो इट डजंट मेक सेंस कि खाली वीकेंड में एक एविक्शन होगा। Mid week eviction makes a lot of sense and Fukra Insaan भी यही चीज सोचते हैं। उनका जैड के साथ इस चीज को लेकर डिस्कशन भी हुआ था। एनीवेज चलिए अब आगे बढ़ते हैं, हम लोग बात करने वाले हैं तारक मेहता का उल्टा चश्मा शो के बारे में। तो क्या दया बेन that is Disha Vakani show में वापस आने वाली है? जहां guys if you don't know तो तारक मेहता का उल्टा चश्मा शो में दिशा वकानी छह साल से फीचर नहीं की है एंड उनका ये character one of the most loved characters था, तो लोग चाहते हैं कि वो कम बैक करें। एंड जैसे ये शो का 15 इयर्स हिट हुआ तो इसके प्रोड्यूसर असित मोदी के तरफ से एक स्टेटमेंट आया कि दया बेन हम लोग को बहुत ज्यादा एंटरटेन की हुई है एंड फैंस बहुत ज्यादा वेट कर रहे हैं फॉर हर कमबैक। तो उन्होंने कहा I promise you all that Disha Vakani will soon be back to Taarak Mehta Ka Ooltah Chashmah show. भाई साहब ऐसा अगर हो गया तो तारक मेहता उल्टा चश्मा शो का टीआरपी will sky rocket. Anyways चलिए अब आगे बढ़ते हैं, हम लोग बात करने वाले हैं टू ह्यूज फेस रिवील्स के बारे में। जहां गाइस अगर आप यूट्यूबर के फेस रिवील के बारे में सोचते हो तो आपके मन में डेफिनेटली दो यूट्यूबर्स का नाम तो आता ही होगा, वो है total gaming and make joke off. तो मेक जोक ऑफ कल ट्विटर में ऐसे ही अपने ऑडियंस को बोले थे कि मैं अपना क्यू एन ए रख रहा हूं, मैं आपके ट्विटर में क्वेश्चंस को आंसर करूंगा। तो इसके नीचे टोटल गेमिंग उनसे ये बोलती है साथ में फेस रिवील करें, जिस पर मेक जोक ऑफ भी रिप्लाई किया आइडिया अच्छा है। भाई साहब अगर तो ऐसा हो गया ये वीडियो फटने वाला है। एनीवेज चलिए अब आगे बढ़ते हैं, हम लोग बात करने वाले अमित भड़ाना के बारे में। तो अमित भड़ाना करेंटली अपना एक वेब सीरीज के ऊपर काम कर रहे हैं जिसका नाम है एसएससी एंड उससे रिलेटेड वो अपना एक न्यू लुक रिवील करके दिखाए। उन्होंने बताया फर्स्ट लुक एसएससी का दिखा दूं, 90 केजी टू 70 केजी, 5 मंथ्स की बियर्ड। जैसा कि आप देख सकते हो भाई उनका लुक पूरी तरीके से चेंज हो गया है। अब अमित भड़ाना का लुक तो आपने देख लिया, बट कैरी मिनाटी भी कल अपने इंस्टाग्राम में ये पोस्ट किए जहां पर उनका लुक काफी बढ़िया लग रहा था। तो Ashish Chanchlani भी ये कमेंट किए सेक्सी मुन्ना भैया, जिस पर कैरी मिनाटी रिप्लाई किए ओपेनहाइमर भी कह सकता था बट ठीक है। तो या तो चलिए अब कुछ अचीवमेंट्स के बारे में बात करते हैं। तो first of all Arbaaz Patel ने कंप्लीट कर चुके हैं हंड्रेड के सब्सक्राइबर्स, एंड बीस जीरो वन ओपी ने कंप्लीट कर चुके हैं one million subscribers, and Aarti explanation seven ने कंप्लीट कर चुकी है one million subscribers, and Saurabh Joshi vlogs ने कंप्लीट कर चुके हैं twenty two million subscribers, and finally Aragon zero point two को मिल चुका उनका silver play button. So many many congratulations to all of them. तो चलिए अब कुछ इंटरनेशनल स्टोरीज के बारे में बात करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग बात करने वाले MrBeast के बारे में। तो MrBeast ये कंपनी के अगेंस्ट लीगल एक्शन ले लिए हैं। जी हाँ गाइस, आप लोगों को पता ही होगा कि उनका MrBeast बर्गर करके एक कंपनी था जिसको वो शट डाउन कर दिए थे कुछ महीनों पहले ड्यू टू क्वालिटी कंसर्न। तो बेसिकली MrBeast जिस कंपनी को अपॉइंट किए थे MrBeast बर्गर को संभालने के लिए, उनके अगेंस्ट वो लीगल एक्शन ले लिए क्योंकि वो क्वालिटी कंट्रोल नहीं किए ठीक से। जी हाँ, उनके तरफ से जो लॉसूट फाइल किया गया उसमें यह बताया गया कि वो कंपनी के बैड मैनेजमेंट की वजह से उनको हजारों नेगेटिव रिव्यूज आए। लोगों ने बोला कि उनका burgers disgusting, revolting and inedible है, जिसकी वजह से MrBeast as a brand उनका नाम भी खराब हुआ। बट या टॉकिंग अबाउट MrBeast, तो उनके टीम मेंबर क्रिस का कंट्रोवर्सी के बारे में तो आप जानते होंगे। रिसेंटली उन्होंने ये फोटो पोस्ट करके दिखाया सिक्स मंथ्स ऑन एचआरटी, जैसा कि आप देख सकते हो छह महीनों में उनका कितना जेंडर ट्रांजिशन हो गया। तो ऑफकोर्स काफी सारे लोगों को उनका ये लुक पसंद नहीं है। एक बंदे ने ये कमेंट कर दिया you used to be cool Chris, जिस पर रिएक्ट करते हुए वो अपना एक पुराना फोटो शेयर किए जहां पर वो थोड़ा सा चोमू लग रहे हैं and he captioned it agree to disagree, basically kind of saying कि अभी मैं बेटर दिखता हूं। बट या चलो दोस्तों आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो लाइक कर देना, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब भी कर लेना। न्यूज सबमिशन का लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहां से जाके आप कुछ न्यूज भेजोगे तो आपको क्रेडिट्स भी मिल सकता है मेरे डिस्क्रिप्शन में। सो ऐसे सपोर्ट करते रहना, मिलते नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.